वो डिटेल आपको आजाएगी उसे डिटेल आजाएगी और कुछ बंदिशें हटाने का फैसला हुआ है क्या अभी तो कर्फी तो जारी रहेगा लेकिन कुछ अभी तक दुकाने बंद हैं तो बैपार मंडल का लग लग प्रतिनिदी मंडल हमको मिला है और उनने कुछ बातें उसमें कही है सुझाब के रूप में आग्रे के रूप में उनकी बातों को भी सुना हमने सुनने के बाद हमने इस बात पर विचार किया कि एकनॉमिक एक्टि समाज के किसी भी वर्ग में ऐसी स्थिति नहीं रहनी चाहिए कि जिसमें उनको बहुत जादा कचनाई हो जाए कचनाई का दौर तो है ही लेकिन फिर भी उसके बावजुद हमने निर्ने किया कि अब 31 तारीक के बाद जो रिलेक्सेशन का जो दौर हमारा जो है वो शुरू होगा दुकानों के लिए और उसमें पांच घंटे की रिलेक्सेशन उसमें उपलब्द की जाएगी एक तो निर्ने यह किया दूसरा जो स्कूल, कॉलेजिस विरा उसके बारे में हमने कहा कि पांच तक हम पांच को हमने कैवनेट रखी है और पांच तारीक को हम उन सारे व कि अध्रवाहर प्रावल की है अधर में जह प्रेस्वा अभी तक जो हमने अभी बंद किया थे यहाएं करें के वर्क फ्रॉर्म हमने शुरू किया था उसके लिए उसकी शुरूरात होनी चाहिए कामि शुरू होना चाहिए तो 30% जो प्रेजेंस के साथ वर्किंग शुरू करेंगे ये भी हमने निरने लिये हैं तो ये दो तीन महत्तव पूर निरने उसमें उस दिश्टी से लिये हैं और बाकी रिस्टिक्शन्स एजिट इस रहेंगी क्योंकि कोबिट के मामलों में हिमाचल में हमने देखा कि गिरा विलूम पड़ता है कि हम काफी अद्ट तक जो है उसमें ठीक दिशा में आगे बढ़ रहे हैं लेकिन अभी तक फिर भी जो डैथ हो रही है वह चिंता का विशह जरूर बना वह अभी तक रिलैक्सेशन इससे ज्यादा देना अभी तक संभव नहीं है अभी पॉब्लिक ट है और में नौ बजे से दो बजे तक नौ बजे दो बजे तक वो समय रहेगा और उनने यह इसी तरह से मांग घीतिक अज के बाद पहले आज के दौर में तो इस दौर से निकलना है को वीट से लोगों की जान कैसे स्पुरक्षित हो सके और जो रिस्टिक्शन हमने लगाई हैं उस रिस्टिक्शन के माध्यम से हम को बीट को कैसे नियंतर्ण में कर सके वह मौत्तपून है उस तरह से हमने बात की है